हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जब भी आप साइट पर Column की कास्टिंग या ढलाई कराएंगे तो उसमें हमें ratio किस हिसाब से बनाना चाहिए ताकि जो ratio है हमारा वो प्रॉपर तरीके से बन पाए। आज की वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकल वो चीज़ें करके दिखाऊंगा भी, साथ ही साथ थोड़ा सा इस वीडियो का पार्ट थियोटिकल भी होने वाला है तो वो भी मैं आपको ऑन पेपर समझाऊंगा। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत सिंपल है। इस वीडियो को देखने वाला अगर कोई मकान मालिक भी है तो बहुत अच्छे से वो समझ जाएगा। बस आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। मैं आपको वो चीज़ें दिखाऊंगा जो बहुत से लोग नहीं बताते हैं करके, ताकि आपको सच पता चले कि होता क्या है। अब यहाँ पे क्या होता है कि देखो, जो फ्रेशर लोग होते हैं साइट पे काम करना चाहते हैं तो उनको भी क्या होता है कि वो कॉलेज से निकलते हैं और उनको अच्छे से प्रैक्टिकली नॉलेज नहीं होती। और साथ ही साथ अगर इस वीडियो को ठेकेदार देख रहा है तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी किसी भी एक पर्सन पे आपको डिपेंड नहीं होना है, खासकर जो ठेकेदार और मिस्त्री होते हैं वो अक्सर कुछ गलतियाँ कर देते हैं। अगर इस वीडियो को कोई मकान मालिक देख रहा है तो ये पॉइंट उसके लिए है। वीडियो में एंड तक बने रहना और ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सबसे पहले क्या होता है कि ratio जब हम रखेंगे तो ratio से पहले हमें ये चीज़ पता होना चाहिए कि हमारा जो आ, किस चीज़ के लिए ratio बन रहा है, Column के लिए, Beam के लिए, Slab के लिए या किसी भी तरह का कंक्रीट का। तो Column में ratio इस्तेमाल होता है एम ट्वेंटी। एम ट्वेंटी का प्रोपोर्शन होता है एक डेढ़ तीन। अभी आप घबराइए मत, एक डेढ़ तीन में क्या होता है वो मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगा, बट उससे पहले आपको पहला स्टेप हमेशा करना है, जो भी आपकी साइट पर सीमेंट आया है उसको आप अपने किसी तसले में या तगाड़ी में या परात में, जिसको आप जो समझे, तो उससे मेज़र कर लो। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पे एक लेबर एक सीमेंट के बैग को खाली कर रहा है और साइड पे यूज़ होने वाली जो तगाड़ी है या परात है उससे नाप रहा है। तो यहाँ पे तीन परात सीमेंट निकल रहा है, जैसे आप देख रहे हैं। अब ये देखो, तीन परात हर किसी के लिए नहीं है, ये डिपेंड करेगा कि आपकी जो परात है वो यूज़ जो हो रही है वो कितने साइज़ की है। ये सोलह इंची की परात है, यानी कि छोटी परात है, इसलिए यहाँ पे तीन परात निकल रहा है। वरना आप अट्ठारह इंची की करते हैं तो उसमें ढाई निकलता है, और बीस इंची की परात का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर दो परात निकलता है। तो वो आप पहले स्टेप यही करेंगे कि हमें किस हिसाब से फिर चेक करना है। तो पहला स्टेप आपका ये हो गया जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे एक गलती से आप बचेंगे जो अक्सर लोग बार कहते हैं कि हमारा ठेकेदार बारह परात डाल रहा है, हमारा ठेकेदार दस परात डाल रहा है, या हमारा ठेकेदार पंद्रह परात डाल रहा है। तो उन सब चीज़ों से बच जाओगे, पहले आपको ये चीज़ चेक करनी है, ठीक है। अब उसके बाद में थोड़ा सा थियोटिकल पार्ट पे हम चलेंगे तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा, मैंने कुछ आ, लिखा है ratio और उसके बाद में किस हिसाब से कौन सी परात डलेगी वो सब बताया है। तो यहाँ पे एक Column का Concrete ratio की बात करें तो आपको एम ट्वेंटी जैसे मैंने बोला कि एक डेढ़ तीन, अभी पीछे मैंने आपको बोला था, तो सीमेंट हमारा कितना निकल रहा था, तीन तसला निकल रहा था, ठीक है। अब हमें सैंड जो होगा वो कितना होगा, क्योंकि हमें सैंड तो पता नहीं, तो हम क्या करेंगे, जो ratio हमारा एक डेढ़ तीन था, जो डेढ़ पार्ट था हमारा वो सैंड था, तो तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि सीमेंट के अकॉर्डिंग ही हमारा ratio बनेगा। तो तीन को डेढ़ से करेंगे तो साढ़े चार हो गया, और एग्रीगेट यानी कि दाने को हम करेंगे तीन से तीन, तो कितना हो गया हमारा नौ तसला हो गया, ठीक है। तीन जो है हमारा वो लास्ट में हमारा रहेगा वो एग्रीगेट। तो ये आपको पता चला, तीन सीमेंट हो गया हमारा परात, साढ़े चार हमारा रेत हो गया और नौ परात हमारा एग्रीगेट यानी कि ट्वेंटी एम एम सॉरी दाना हो गया। अब ये ट्वेंटी एम एम हो गया, टेन एम एम हो गया, ये चीज़ें भी साइड पर यूज़ होती हैं। तो ट्वेंटी एम एम जो रहेगा वो हमें छः परात इस्तेमाल करना है और टेन एम एम हमारा तीन परात। अब ये आपको कैसे पता चला कि यार हमें ट्वेंटी एम एम जो है वो छः डालना है, टेन एम एम जो है हमें वो तीन डालना है, तो ये वन थर्ड पार्ट होता है, ठीक है। यानी कि टोटल हमारा एग्रीगेट का एक तिहाई कर देंगे तो जो एक तिहाई करके निकल के आएगा वही हमारा जो होएगा वो टेन एम एम डलेगा, तभी आपका सही Ratio बनेगा। वरना अगर आप नो ट्वेंटी एम एम ही नौ परात डाल दोगे तो काफ़ी ज़्यादा दाना हो जाएगा, आपका ठेकेदार भी आपको मना करेगा और आप भी जब Ratio बन के निकलेगा तो काफ़ी ज़्यादा सेग्रेशन प्रॉब्लम हो सकती है, दाना दाना काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। इसलिए आपको टेन एम एम के साथ साथ वो ट्वेंटी एम एम के साथ साथ टेन एम एम यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो एम ट्वेंटी Ratio ये होता है एक सही Ratio. अब यहाँ पे कोई भी गलती आपकी नहीं होगी, जो अक्सर लोग बार गलती कर देते हैं कि कोई चार रेता डाल रहा है, चार दाना डाल रहा है, इस तरीके से वो बराबर बराबर कर देते हैं, बट हमेशा ध्यान रखना दाना हमेशा रेते से ज़्यादा डलता है। जब आप इस Ratio को समझ लेंगे, जैसे आपने देखा कि साढ़े तेरह परात ये बनेगा, तो फिर उसके बाद आपको कंक्रीट मिक्सर मशीन में मिक्स करके इस्तेमाल करना है। अब ये जो टोटल परात बन रही थी साढ़े तेरह थी, अब ये साढ़े तेरह परातें जब हो रही है क्योंकि तीन परात सीमेंट निकल रहा था, अगर यही परात हमारी सीमेंट दो निकलता तो Ratio हमारा थोड़ा जो टोटल परात का था वो कम हो जाता। तो ये कोई फिक्स नहीं है कि साढ़े तेरह परात ही डलेंगी, बट पहला स्टेप हमारा रहेगा सीमेंट को मेजर करना है, कितनी परात सीमेंट निकल रहा है। उसी के बाद जो हमारे प्रोपोर्शन होते हैं सैंड के और एग्रीगेट के, उनसे मल्टीप्लाई कर देना है, उसके बाद आप एक सही Ratio बना पाएंगे। तो इस वीडियो में मैंने आपको बहुत ही प्रैक्टिकली चीज़ें करके समझाई हैं ताकि आप उसको अच्छे से समझ पाएँ, और मुझे उम्मीद है आप समझ भी गए होंगे। बट अगर फिर भी कोई डाउट रह गया तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज कर सकते हैं या कमेंट में टाइप कर सकते हैं। और प्लीज़ अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हमें इससे मोटिवेशन मिलती है और हम इसी तरह की आपके लिए प्रैक्टिकल वीडियोज़ लाते रहेंगे।